कि हेलो प्रेंड आपका स्भागत है आपकी अपने यूट्यूब चैनल आउल्लाइन सिक्षन पर बित्रों आप लोग इसेर कर देंगे जिससे कि हम लोग क्यों सन आज का स्टार्ट कर सकें का वो लोग 35 स्टेस्ट तक देश चुके थे आज उसके स्टार्ट करेंगे को से नम दो अर्ष का चक्विर्दी ब्याज ग्याद करिए, दो अर्ष का चक्विर्दी ब्याज हमें ग्याद करना है, हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ चक्विर्दी ब्याज ग्याद करना है, तो दो अर्ष का है, और 10% हमारा ब्याज है, जब दो अर्ष का होता है, तो ह यहां पर एक गुड़े एक बचा और यहां पर दस प्लस दस यानि कि 20 और 2121 परसेंट हो गया अब आपको 400 का 21 परसेंट निकालना है जो आयेगा वह यापा एंसर हो जाएगा देखिए कैसे 400 400 का 21 परसेंट निकाल लीजिए मेरे भाईयों 400 का 21 परसेंट निकालना है जीरो जीरो से गया एक कैस गुड़े कर लेंगे जो चार एकम चार दुनिया आट तो यह तो आपका पता है क्या हो गया है यह तो हो गया आपका चकविर्धी ब्याज यह पूछा था आपसे 84 आपका क्या जाएगा चकविर्धी ब्याज देख लीजी 84 आया है क्या 84 आया है मित्रो यह निकि जो आपका चकविर्धी ब्याज है वो कितना आएगा 84 आएगा आगया कि नहीं 84 अगर आपको बिल्कुल बेसिक से करने है तो यहां पे लगाया यह बेसिक है बिल्कुल बेसिक है जिसे कि आपने बहुत बार लगाया हुआ है और बेसिक देखकर अप यहां से लगा सकते हैं है नेक्स कंई प्रक्र लेशन नम्पर 37 कि अधिए बेहित है आपका गुरंग खंड इस सरली करण से बिल्कुल गुषेंचंगि कुछ भी नहीं करना है देखिए ध्यान से 2 Сам 4 तो शोलग को नीचे लेकिया जाएंगे 16 के पावर में 2 कर देंगे ठीक है है यहाँ पर प्लस है तो प्लस लगाकर 2 ऑप स्वाइब स्यूप हम 2 की पावर को मित्रों पीश वह गया अब इसको does 2 कश पावर पाँच का मतलब क्या होता है Fin I go to ९े क्या need सब्सक्तर पाउशत होता है तो हम दो के पाउर पाँच को क्या लिख सकते हैं यहाँ पे। 16 गुड़े 2 लिख सकते हैं कि नहीं 27 गुड़े जब 2 लिख देंगे 5 था, इंटू 16 के पावर माइनस 2, तो हमने 16 के पावर जो 2 था माइनस, उसको नीचे कर लिया और उपर 2 के पावर 5 को हमने लिख लिया 16 गुड़े 2, 16 से 16 चला गया, एक पावर खतम, नीचे 16 बचा, उपर 2 बचा, तो 2 बचे 16, नीचे 8 बचेगा खेवल, 8 का ही मतलब होता है 2 के पावर 3, तो 1 बचे 2 के पावर 3 प्लस 1 बचे 2 के पावर 3 यहां पे भी है, तो 2 बचे 2 के पावर 3 अब 2 बचे 2 के पावर 3 है तो 1 2 से 2 गया, यानि 1 बचे 2 के पावर में कितना बचेगा एक बट्टे दो के पावर में देखिए दो बचेगा कि नहीं बचेगा बच जाएगा ना एक बट्टे दो के पावर में दो तो बस एक बट्टे दो के पावर में दो का मत्तब हो गया एक बट्टे चार एक बट्टे चार आपका राइट एंसर आ जाएगा और जो यहां पर स सब्सक्राइब करेंगे तो हमारा एंसर एक बटे चार आएगा न कि वह न आएगा याद रखेंगे मित्रों है ना चले नेक्स जलते हैं कि प्यूस्प circuit नंबर 38 इंट कीलम्बाई चोड़ाई मुटाई डिया हूए दिया पचीज डर साथ तसमेलब पांच और आपको आपको देंदिया है कि वही इंट की लंबाई उपर है और दिवार की लंबाई नीचे है तो दिवार की लंबाई बटे इंट की लंबाई करेंगे यानि कि इस बार उल्टा दिया है थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे यहाँ पांच मीटर कुछ सेंटीमीटर में जब बदलेंगे तो कितना होगा 500 500 और त की लंबाई चोड़ाई हुचाई 25 गुड़े 10 गुड़े 7.5 cm देख लिजेगा यूनिट बिल्गुल सही लेना है अगर यूनिट गड़ बड़ करेंगे तो गड़ बड़ा जाएगा अब देखे दोस्तों 7.5 है यहां पर और यहां पर पचीस है और यहां पर 10 है तो 10 मतलब पांच आपको पता है 7.5 यानि 35 का जश्ट अगर वहां पर 305 होता तो उसका दो बार में कटता तो हमें काम करते हैं दो उपर बचा है और उपर क्या बचा है 35 को हम 12 0 से गड़ा कर लेते हैं क्योंकि एक 0 और उपर बढ़ाएंगे तो नीचे भी बढ़ जाएगा हमारा हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा भीजा हो जाएगा अब देखिए कुछ कट पिट रहा है कि बस आगे गाड़ी किसकने आली है देख लीजे अब इसी को आप सॉल्व करेंगे सॉल्व करने के बाद जो आएगा वही आपका एंसर होगा तो 5 सते 35 काट लीजिए और नीचे ह एगा मित्रों जाएगा आखीलिची साथाीज निचे 15 है है नकrav参ल इक विखने यहान्mart पे कर देख द्यार के साथावया करव और विखने दर unjust और जाएंस सियुक्त दिंगी के बाद धर रहा दाएक से रहातना कीतना जाएगा 11 आफ आइव और है और वनिचे 5 है ऑर बचा नीचे क्या बचेगा फाइब बचेगा 5 बचा है तो 5 से 4 बार में 5 चोग की 20 यहाब चालीस हो गया 40 गुड़े 11 गुड़े 7 कर लिजिए तो 7 चोग 28 याब 11 चोग 44 अब देखिए 40 गुड़े 7 गुड़े 11 करना हमें हमारा राइट एंसर आ जाएगा 40 गुड़े 7 गु 3010 चिपका दिजिए 3080 अगर आया है एंसर तब तो आपका राइट है वर्ना रॉंग हो जाएगा देख लिजिए 3080 आया है फईया की नहीं आया है बताईए आया है हमने कहीं गलत किया कैलकुलेसन में नहीं न तो आपको भी इसी तरह करना है चलिए next क्योशन नूमर 39 बहत असान है इस बाद तीन वर्स का चक्विदी व्याज ग्याद करना है दस परसेंट वार्षिक व्याज की दर से तो यह भी सिंपल है हम लोग इसको भी सेम मेथर से देखेंगे जैसे पीछले वाला देख रहे थे अब दस परसेंट अगर दो साल का होता सामित्रों तो आपको पता 21 आ रहा था इसारा था दस परसेंट तीन साल का है तो इस बार 21 को दो में आइड करके अलग कर लेंगे प्लस दस लिख लेंगे 32 33 हो गया यानि कि 33 दसमलों एक 33 दसमलों एक परसेंट निकाल देंगे 5000 का निकाल दीजिए चलिए 5000 गुड़े 33 दसमलों एक बटेश सव कर देंगे पस जो आएगा आपका वहिचक वेज़ दिव्याज हो जाएगा जीरो जीरो से गया भईया यहां पर गया 33 एक गुड़े 5 5 पांच पांच 15 15 15 16 16 15 आपका राइट एंसर हो जाएगा देख लेते हैं कितना आया है 16 15 15 आ गया देख लो आप 1615 अब नहीं समझ्या आया जिसको भईया वह एक बार फिर से वीडियो को देखेगा और यहां पर जो बेसिक मेथड दिया गया है उससे स्वाल करने की कोशिस करेंगे आप हम आपको एक बार अगा करना चाहते हैं तो इसमें मैक्सिमम गलत एंसर दिया हुआ है तो आप ध्यान से करेंगे जिससे की आपका एंसर राइट आ सके है ना चलिएगा नेक्स वेशन के तरब चलते है क्योंसर नंबर 40 12 y square minus y minus 1 का गुड़न खंड कीजिए तो बहुत असाल है इसमें भी कुछ नहीं करना है आपको हमने कईयों बार इसको कर रखा है ऐसे क्वेशन ठीक है आप कर सकते हैं इसको बस इसमें एक ध्यान रखना है जो हमारा द्विघाती का गुड़न है उसका और जिसमें कि माइनस फ्लस करने पर माइनस या फिर प्लस करने पर माइनस वाई आ जासए मैनसे माईनस अना जाए गुड़ा करने पर माइनस 12 वह जाए तो आसे दो नंबर तो हमको दिख रहा है 4 माइनस 2-3 माइनस 3 और 3 यह दिख रहा है न माइनस 4 और 3 तो दोस्तों माइनस 4 और 3 है तो माइनस 4 और 3 यहाँ पे हम आप कर सकते हैं 12 y square माइनस 4 y प्लस 3 y प्लस 3 y माइनस 1 कर लिजेसे solve देखे 4 y common कर लेंगे 4 y common कर लेंगे तो कितना बचेगा 4 तेन बार यानि कि 3y बचेगा माइनस 1 3y-1 प्लस 1 common कर लेंगे 3y-1 अब 3y-1 common कर लेंगे तो क्या बचेगा 3y-1 into 4y-4y-4y-4y-1 यह हो जाएगा आपका राइट एंसर ठीक है मित्रों यह हो जाएगा यह अब आपका 3y-1 4y-1 प्लस 1 आपका राइट एंसर हो जाने वाला है चलते हैं next question के तरफ 41 question का answer दीजिएगा 5000 के करज पर रामू दो वर्स बाद 640 साधारण ब्याज देता है ब्याज की दरग्यात करनी तो बहुत ही इसमें कुछ भी निकलना है देखें दो वर्स के लिए जब दे रहा है न इसमें आपको सोचना है नहीं है फार्मूला अगर लगाना है तो यह आपके सामने यहाँ पर रखा है लेकिन हम बिना फार्मूले के किसको कर गे दिखाते ह आपको पाले देखें फाइब थाउजन्ट वहां आप फाइब थाउजन्ट हमारा मूलधन है तो इसी में हैरावलिपि बित्ध कॉंसे कrie इसमें डिक बनाते हैं फाइब मने से धुनिया इतिहास अरच बैस थोड़ा सा मांइंड का कलकूलेशन होता है अगर आप थोड़ा सा फास सोच सकते हैं तो फास सोच लीजिए जिससे के दूसरों से आगे निकल जाएंगे बस इसमें कुछ नहीं रखा है तो 5000 के कर्ज पर रामु दो अर्स बाद अब दो अर्स बाद बोल रहा है तो टी दो है तो आपको पता है साधार भ्याज हमेशा चालीस है तो चालीस गुड़े सव बटे जो हमारा क्या बहिए मूल दन है 5000 वह इंटु कितने साल के लिए बोल रहा है दो साल के लिए बास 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 हो गया बहिए अब इसको चालब कर लीजिए रेट आ आगे आपके सामने हैं वन तू थी वन तू थी तीन जेरो खतम पांचक 30 5.2 5.3 16 मिलो 4 आ गया भई यह तो 16 मिलो 4 आपका right answer भी होना चाहिए 16 मिलो 4 आपका right answer होना चाहिए भई यह देखे है कि नहीं है 16 मिलो 4% है next question question number 42 243 एक पूड़ घन है तो 243 किसका पूड़ घन है तो आपको पता होना चाहिए अगर नहीं भी पता है 243 का आप क्या करेंगे भाई या लग सब्सक्राइब कर लेंगे यह बचाएगा तीन गड़े ती तो आपको यह बता देना है तो नौका कि मचाएगा लेकिन यहां पर एक तीन कमी है तो गता देंगे तीन त्रीका नोग जो है आपका सेस्थ पल बचेगा कि यह से नमबर नेग्स 729 एक पूरगन है तो 729 देखा जाता है तो दोस्तों 9 का पूरगन है याद रहेंगे ठीक है 9 का पूरगन है लेकिन लेकिन गब बोले गया तहां 279 किसका स्क्वाइर है तो बतादें में 27 का स्क्वाइर है मित्रों चलिए हम आपको कुछ रिविजन क होगे अगर हम बोलें आपसे भाइया की बताइये 25 का स्क्वाइर क्या होगा तो 625 बता देंगे बोलें 35 कि हो जाएगा अगर हम आपसे बोलें 40 का बता देंगे 41 का बोले तो 41 का कुं बताएंगा तो बता देंगे 1681, 1681 हो जाता है किसका भाईया, 1681, देखे, 41 का क्या होगा, 41 गुड़े 41 कर लेंगे, तो भाईया देख लिजिए, एक एक कम, एक चुके 4, गुड़े, 4 एक कम 4, 4 चुके 16, 1681 आएगा कि नहीं आएगा, 1681 आगया, अब यहां से आपको एक ट्रिक बताते हैं, तो यहां पर 64 ख्लिक देंगे, 8 का स्कुराइर, 14, सेम 43 का निकालेंगे, 43 का स्कुराइर निकालने के लिए आप क्या करेंगे, 17 के बात क्या आता है, 18 आता है, 18 आता है, अब 43 को जब 50 में से माइनस करेंगे, तो 7 आएगा, तो 7 सते 49, यानि 18 49, ठीक है मित्रों, अगर आपको 44 का स्कुराइर निकालने के लिए, 18 के आता है, 19, 24 को जब 50 में से माइनस करेंगे, 6, 6, 4, 36, ठीक है मित्रों, आगे चलते हैं, अगर 45 का निकालना हो तो 45 का मैंने बताया है 5 जिसके लास्ट में आता है 5 बच्चे 25 कर देते हैं और 4 के आगे वाला एक संख्या यानि कि 20 20 सो 25 आपका राइट एंसर हो जाता है है रह मित्रों लेकिन अगर आप से बोलें कि देखिए आपका कल्कुलिसन पहले स्ट्रॉंग करना है अगर कल्कुलिसन स्ट्रॉंग है तो आप कहीं भी सर्वाइब पर पाईए 11 है अगर बोले 11 का 11 में गड़ा करिए तो आप बता देंगे 101 का शिम्पल सा सारेолод बच्चे बता देंगे लेकर बोलेंगे 11 का आप गुड़ा करिए 4, 5, 6, 3, 2, 2 में तो कैसे करेंगे बताइए कैसे करेंगे जो पहला 4 है उसको यहाँ प्लिख लेजिए और जो लास्ट वाला 2 है उसको यहाँ प्लिख लेजिए बस आप सबको जोड़िए 5, 4, बीच वाला दोनो 9, 6, 5, 11 को एक कहरी 6, 3, 9, 3, 2, 5 यानि कि 2, 5, 9, 1, 9, 10, 0, 7, 1, 4, 5 यानि कि मिला जुलाकर आपका कितना आ गया 5, 0, 1, 9, 5, 2 यह आपका भईया हाजाएगा क्या 11 का गुड़ा जब इतने में आप करेंगे तो यह सब ट्रिक है तो जिससे हम निकाल सकते हैं बड़े से बड़े गुड़न को आस चण है इसका तो देखते ही हमारे बच्चे एंसर देंगे score 8 इंटो 3 के पावर माइनस 3 है तो 3 के पावर माइनस 3 का मतलब एक EC3 के पावर में 3 चलिए नेक्सक्राइशन के तरह कि 45 पर राइट एंसर दोस्कों एक ठूज घनाकार तुकड़े का संपूर प्रिष्टीज छेत्रपल 200 सेलर सेंटीमेटर है कितना अभी घनाकार आपका है घनाब है तो आपका घनाब का भिया जो आता है प्रिष्टीज छेत्रपल कितना होता है कौन बता देगा बस प्रिष्टीज अगर क्यों पूछता है आयतन तो आयतन आपको पता है भुजा के पाउर्टी होता है लेकिन यहां घनाकार पूछा है उसका प्रिष्टीज छेत्रपल बताना है आपको तो प्रिष्टीज छेत्रपल का फामला सबको पता होता है किस तो काट लिए 266 से कठी जाएगा चात्री कठा रहा और चाचा के चात्तिस यानिकि यह परबर कितना आगया चाह गया जो एक साइड है आपका कितना आगया जागया एक साइड आपका अच्छा आगया तो आपके पूछरा आयतन बताईए तो चाह के पावर में 3 कर देंगे बस चाचागे 36 चका 216 लो भाईया जो पिष्टी छेतपल दिया तो भी 216 आएटन भी 216 आगया हन देखें कि लीला है सब बिटा नेक्स्ट परसर आयतन की परवासा दीजिए तथा इसे उधारण सहीर समझाईए आयतन का आसर शमता से है अर्थात किसी वस्तु की जिदनी शमता होती है यह उस वस्तु का आयतन कालाता है अन्य सब्दों में अगर देखें दोस्तों तो किसी ठोस पदार्त का वाईवंडल में जितना अस्थान घेरा जाता है वह उस पदार्त का आयतन कालाता है इसी तरह किसी खोकली वस्तु में जितना द्रव भरा जा सकता है वह तो द्रव का आयतन कालाता है ठीक है मित्रोमत तब कि आप समझ रहे हैं जैसे हमारे गर में टंकी होती है पानी वाली तो पानी पीने वाले आप जैसे लोग है तो क्या करेंगे बड़ी वाली टंकी तो लेंगे क्योंगे हम लोग तो पानी गहुत कम पीते हैं भीया ना तभी तो तब तो खराब होती है पानी की ना चाहिए इवे घर में मैं में पापा से बोलना है आज चाहिए कि बड़ी बड़ी टंकी लग वाए है ठीक है तो देखिए हमारे पास माली जे आप गये दुकान पे बोले कि दोस्तों कि अगर बोला जाता है एक मिटर क्यों बराबर कितना होता है तो बोलेंगे एक हजार लीटर होता है इस चीज को याद रखेंगे मित्रों हमेसा और हमेसा यह फार जगां लगा सकते हैं चलिए नेक्स के तरब बढ़ते हैं कि देखिए यहां पर दिया हुआ इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता है इस तरह कि अमने ट्रिक बताये थे आपको मने पी करवालो स्पीट फाड़ हुआएगी तो इस तरह कि अमने ट्रिक बताई थी आपको आपको याद होगा जिसको उसको जो पिछले क्लासिस देख रहे हैं हमारे कई दिनों से उनको पता होगा अनिता आप लोग देखें क्योंसा नंबर नेक्स्ट बहुए है बहुत असान क्योंसान है लकड़ी का एक धककंदार संदूक है तो 25 cm मूटी लकड़ी से निर्मित है यदि इसकी बाहर की माप जो है 120 cm, 90 cm, 70 cm है तो संदूक की लकड़ी का आयतन ग्याद क करना है तो सिंपल है इसमें कुछ निक करना है मित्रों अब दीके 25 cm मूटी लकड़ी से निर्मित है तो सबसे पहले काम करेंगे हम लोग जो 25 cm है न मित्रों उसमें हम 2 का गड़ा कर लेंगे क्योंकि दोनों तरब जब संदूक बनाएंगे तो दोनों तरब मोटाई बढ़ 120 में से माइनस किया 115 नभे में से मायनस किया तो 85啯 Griff extendedoga गया सत्र में से माइनस किया 5 तो 65 अब देखेह जो आया है 115 85 65 वह तो अंदर का है अब बाहर वाला हमारा कितना था 120 90 70 इसका मल्टिप्लाई करके माइनस कर लेंगे तो हमारा एंसर आ जाएगा घं सेंटीमीटर में 12000 सोरी 120625 घं सेंटीमीटर अब बोला है एक घं मीटर प्राबाज 450 है तो हम सीधा सीधा जानते हैं 450 गुड़े 1000 करेंगे तो हमारा ग्राम में बदल जाएगा अब ग्राम में बदलेगा जो भीया उतना बटे 1000 गुडे सोरी 500 2 मिला जो ला कि हमारा जो एंसर आने वाला है 1,000 रुपय बदलना है ना तो यहां पर भाईया 1,000 मदब 450 रुपय था तो हमने 1,000 से गुड़ा किया इसमें और नीचे भी 100, 100, 100 से गुड़ा इस वज़े से किया यहां ग्राम में चेंज हो जाए ठीक है लब यहां पर जो मेरा करेंगे मित्रों ठीक है इस को आप लोग देख लीजिए इसका एंसर का जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर देंगे यह कोशन का 47 नंबर कोशन का इसके आगे हम लोग करेंगे और आप लोग अच्छे तरीके से तैयारी करिए अपनी पेपर बहुत पास है तो